एक सूपरस्टार का अभागा भाई नासिर खान कहते हैं शोहरत और ग्लैमर की चाका चौन से भरी फिर्म इंडस्ट्री बाहर से जितनी आकरशक नजर राती है असलियत में कुछ और ही है उपते सुरज की इबादत यहां की रीत रही है जिनकी चमक फीके पर जाती है उन्हें जल्दी ही भुला दिया जाता है इंडस्ट्री में अलग-अलग समय में कई ऐसे कलाकार आए जिन्होंने अपने करियर के शुरुआती दौर में तो खूब नाम कमाया लेकिन उसके बाद धीरे-धीरे गुमनाम हो गए अभिनीता नासिर खान के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ बहले ही उन्होंने अपने भाई दिलिप कुमार के साथ अपने करियर की शुरुआत की हो लेकिन आज उन्हें कोई भी नहीं जानता बलकि उन्हें दिलिप कुमार सहब के भाई के तौर पर ही जाना जाता है अभिनीता और दिलिप कुमार के छोटे भाई नासीर खान भी इसी लिस्ट के हीरो थे जिने बॉलिवुट के अंधेरी दुनिया ने अपने आप में सिमेट लिया था गुमनामी के अंधेरे से इनके लिए निकल पाना असान नहीं था बलकि उन्होंने कई फिल्मों में काम कि लेकिन एक समय ऐसा भी आया जब इने सिर्फ और सिर्फ दिलिप कुमार सहब की भाई की तोर पर जाना जाने लगा आखिर क्यों नहीं लोगों ने इनकी फिल्मों को पहचाना दरसल अपने करियर में इन्होंने आर्ट फिल्म फेर पद्म विभूशन और कई अन्ये बड़ की बाग थे इन्ही फलों को बेच कर उनके घर का गुजारा होता था बारा भाई बहनों मी से दिलिप कुमार का बच्पन बहुत ही तंगहली में बीता था क्योंकि घर में लोग ज़ादा थी और कमाने वारा सिर्फ एक दिलिप कुमार को मिला कर उनके छे भाई थे जिनके नासीर खान एचसान खान अलसम खान नूर मुहांमद आयूब सरवार थे वहीं दिलिप सहब की छे बहने फैजिया खान कि रूप बताया जाता है कि दिलिप कुमार और नासीर खान की मा आईशा बेगम को दमेकार रोग था और साल 1948 में उनका निधन हो गया बादमी साल 1950 में उनकी पिता भी जल बसे पिता की मृत्यू के बाद परिवार की जिमेदारी दिलिप कुमार पर आ गई और सबसे बड़ी बहन सकीन नहीं शादी नहीं की थी और उनका आखरी वक्त अजमीर शरीफ में सीवा करते होई बीता था बीमारी के चलते दिलिप कुमार के भाई आयूप खान का निधन 1954 में हो गया था नूर मुहम्मद साल 1991 में दुनिया को अलविदा कह गये दिलिप की तरह उनके भाई भी फिल्म इंडस्ट्री का हिस्ता थे उन्होंने सुरया और बेगम पारा से दो शाद्या की थी बाद में चर्म रोग की वज़ा से नासीर का फिल्मी करियर खत्म हो गया साल 1976 में दिल का दोरा पढ़ने से अमरित सर में उनका नेधन हो गया था दिलिप सहाब के दो भतीजे इमरान औ और अयूब है अपनी फिल्मी सफर में नासीर खान ने 39 फिल्मों में काम किया था हीरो के तोर पर उनकी आखरी फिल्म आदमी थी इसमें हिरोईन वो अभिनेतरी थी जिनसे उन्होंने बाद में शादी कर ली थी पिक्चर रिलीज होने के बाद नासीर ने बेगम पारा से शादे की थी नासीर खान अपने भाई दिलिप कुमार के साथ भी कई फिल्मों में नज़र आये थे उनमें से एक मोवी थी गंगा जमुना इसको सतेन बोस ने बनाया था दो भाईयों की कहानी पर बुने गई पिक्चर में अभी ने भी असल जिंदगी के भाई ही कर रहे थे नासीर खान ने इसमें पुलिस इंस्पेक्टर की भूमिका निभाई थी दिलिप कुमार और नासीर का करियर लगबग एक साथ ही शुरू हुआ था दिलिप कुमार ने साल 1944 में फिर्म जवार भाटा सी करियर की शुरूआत तो की वहीं 1945 में मज़दूर सी नासीर खान कैमरे के आगे आए इसके बाद नासीर ने शहनाई फिल्में काम किया और सफलता हासिल की वहीं दिलिप कुमार तब तक तीन सफल फिल्में कर चुके थे इसके बाद साल 1951 में नासीर ने नगीना में काम किया उस वक्त दिलिप दीदार में अभिने कर रहे थे फिर नासीर धीरे धीरे दिलिप कुमार से पिछड़ते चले गए कुछ समी बाद उन्होंने फिल्मी दुनिया को ही अलविदा कह दिया वो नासिक में खीती बाड़ी करने लगे उनका महाँ पॉल्ट्री फार्म भी था बेगमपारा से शादे के बाद दोनों को तीन संतान हुई इनमें एक बेटा नादिर खान, दूसरा बेटा आयोग खान और बेटी लुबना है बाद में आयोग बॉलिवुड फिल्मों में अभी नीता बने नासिर तीन मई साल 1974 को इस दुनिया को अलविदा कह गए थे 9 दिसंबर 2008 को उनकी पतनी बेगमपारा का भी निधन हो गया नासिर खान ने अपनी करियर के दौरान मजदूर, अंगारी, खजाना, नाजनीन, हंगामा, नगीना, आगोश, श्री मतीजी और नकरी जैसी कुल 29 फिल्मों में काम किया लेकिन दोस्तों पिता नी ना सही पर बेटी ने अपनी पिता का नाम उचा कर दिया दरसल नासिर खान की बेटी आयूप खान को आप बख्षू भी जानते होंगे क्योंकि उन्ही टीवी सेल के साथ कई फिल्मों में नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों किरदार निभाते हुई देखा गया है नासिर खान ने दो शादिया की थी उनकी दूसरी शादि उस जमाने की मशूर एक्ट्रिस बेगम पारा से हुई इसी शादि से उन्हें एक बेटा हुआ जिसका नाम अयूप खान रखा गया अयूप खान का जनम 23 वरवरी साल 1968 को मुंबई में हुआ था एक्टर ने भी अभीने को अपने करियर के तौर पा चुना आज उन्हें इंडस्ट्री में आये लगभग तीन दशक का समय बेच चुका है इस दौरान अयूप ने कई सारी फिल्मों और टीवी सीरीज में काम किया है मगर उनका करियर काफी उतार चड़ाव से भरा रहा फिल्मों में उन्हें जादा बड़े रोल्स करने को नहीं मिले इसके बाद उन्हें टीवी का रुप किया और कई सारे हिट सीरील्स का हिसा भी रह चुके हैं उन्होने साल 1992 में मासूख फिल्म से अपने करियर की शुरात की थी इसके बाद वो मेरियान, स्मगलर, मिर्तियुडन, दादागिरी और जानी जिगर जैसे फिल्मों में नज़र आए मगर उन्हें पहचान मिली आमिर खान की दो बड़ी फिल्मों से आमिर खान की फिल्म मेला में वो छोटा सा किर्दार निभाती नज़र आए मगर इस किर्दार ने उन्हें पहचान दिलाई इसके अगले ही साल वो आमिर खान की एक और बड़ी फिल्म का हिस्सा रहे वो दिल चाहता है में नज़र आए वो इस फिल्म में एक negative shade का किर्दार निभा रहे थे मगर इसमें भी उन्हें नोंटिस किया गया आमिर के अलावो वो अजे देवन के भी तीन फिल्मों का हिस्सा रहे हैं वो कयामत, गंदजल और अलोसी कार्णियल जैसी फिल्मों का हिस्सा रहे है टीवी से कमाया खुब नाम अक्टर को भले ही फिल्मों में जादा बड़े रोल्स ना मिले हो मागर उन्हें टीवी में जादा फुटेज मिली उत्रन सीरियल में उनकी द्वारा निभाए गए जोगी ठाकुर के रोल को भला कौन भूला सकता है इसके अलावा वो शक्ती एक हसीना थी सजदा तेरी प्यार में इंडिया कॉलिंग साही बीवी और गुलाम मुसकान, करिश्मा और कोशिश जैसे सीरियल में शामिल होते हुई नज़र आए वही हम आपको ये भी बताती चलीं कि साल 2020 में कोरोना की पहली लहर में उनके दूसरी छोटे भाई एहसान खान का भी इंतकाल हो गया वो 92 साल के थे एहसान खान का कोरोना वाइरस से संक्रमित होने के बाद मुंबाई के लिलावती अस्पताल में इलाज चल रहा था वो हिर्दे रोग, उच्छे रक्त चाप और अल्जाइमर से भी ग्रस्त थे एहसान खान से पहले 21 अगस्ट को दिलिप कुमार के एक और छोटे भाई असलम खान का 88 साल के उम्रे में निधन हो गया था वो भी COVID-19 से संक्रमित थे असलम खान भी मुंबई के लीलावती अस्पताल में भरती थे वैसे दोस्तों आप क्या कहना चाहेंगे सूपरस्टार रहे दिलिप कुमार के भाई नासिर खान के बारे में जहां एक तरफ दिलिप कुमार सहब ने इंडस्ट्री में वो नाम और शोहरत कमाई जो आने वाली पीड़ी भी याद रखेगी वहीं दूसरी तरफ उनके भाई नासिर खान जिनकी ऐसी किस्मत रही कि अपने भाई के साथ ही करिया शुरू करने के बावजूद उन्हें आज कोई नहीं जानता आपकी क्या राय है अभी कमेंट करके जरूर बताएए तो मिलते हैं ऐसी ही सदा बाहर किसी कहानियों के साथ अगली वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखे बाई बाई